हाँ तो अपन ने पिछले वीडियो तक छः आपकी रिएक्शंस यानी कि छः अभिक्रियाएं अपन ने कंप्लीट कर ली थी। आज अपन स्टार्ट करेंगे रिएक्शन नंबर सात से, जिसका नाम है इरिवर्सिबल रिएक्शन यानी कि अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया। ये भी एग्जाम आ सकती है। In these reactions reactants react to form products, यानी कि they only occur in one direction, so they are called, मतलब बहुत ईजी है कि ये एक ही दिशा में होने वाली अभिक्रिया रिएक्शन है। कैसे? कि ऐसी अभिक्रिया जिसमें अभिकारक क्रिया करके उत्पाद बनाते हैं, बिल्कुल सही है। देखो रिएक्शन हो रही है, यहाँ पर प्रोडक्ट बन रहा है, उत्पाद बन रहा है। ये अभिक्रियाएं केवल एक ही डायरेक्शन में होती है, एक ही दिशा में होती है, ठीक है। इसीलिए इसीलिए इसको साधारण तीर के चिन्ह यानी कि नॉर्मल एरो से दिखाते हैं। देखो ये आपको ऐसा एरो, एरो दिखेगा, ये रहा, ये एरो, ठीक है। ये इसकी पहचान है इरिवर्सिबल यानी अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया की, समझ पा रहे हो? तो ईजी है, डेफिनेशन याद करो। और मैंने एग्जांपल भी आपके लिए बहुत ईजी सेलेक्ट किया है, मार्क्स बराबर मिलेंगे। एग्जांपल ऐसा सेलेक्ट करो जो लर्न हो जाए बस। C plus O two C O two easily है, एक डायरेक्शन एरो बना दो बस, बात खत्म बात, ठीक है। फिर नंबर आठ है रिवर्सिबल। रिवर्सिबल का नाम से ही पता चला जो दोनों तरफ हो, ठीक है। सेम डेफिनेशन रहेगी, मामूली चेंज रहेगा। The reactions in which reactant react to form products, ठीक है, under same conditions and at same time products also react to form reactants, these reactions are called reversible reaction. यानी कि ऐसी अभिक्रियाएं जिसमें अभिकारक अभिक्रिया करके उत्पाद बनाते हैं। ये फर्स्ट वाली लाइन दोनों में सेम है, अभिकारक क्रिया करके उत्पाद बनाएंगे यानी प्रोडक्ट बनाएंगे, उसी समय उत्पाद भी अभिक्रिया करके अभिकारकों का निर्माण करते हैं, उत्क्रमणीय अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। ये देखो, और इसका दिखाने का एरो ये होता है, आप चाहो तो ये लाइन इसमें भी लिख सकते हो कि इसे इस साइन से दिखाया जाता है या फिर इस एरो से दिखाया जाता है, ये लाइन भी लिख सकते हो। तो दोनों का एग्जाम्पल इंग्लिश और इन दोनों का एग्जाम्पल ये रहेगा, ठीक है, उदाहरण, और इसका एग्जाम्पल आपके ये रहेगा, ठीक है। N two nitrogen plus hydrogen after reaction N S three, और एन एस थ्री क्या होता है? अमोनिया। मैंने आपको लिखवाया था स्टार्टिंग का जो फर्स्ट वीडियो किया था अपने चैप्टर आठ में, जो फर्स्ट वीडियो था वेरी इंपॉर्टेंट है। ये अमोनिया होता है, ये एच टू। अब दूसरी बात बैलेंस की बात समझाता हूँ मैं आपको। तो देखो हाइड्रोजन यहाँ पर कितने हैं, दो और तीन छः, भाई टू एट टू थ्री या सिक्स मल्टीप्लाई हो जाता है, बताया था मैंने, हालांकि मैं बताऊंगा आगे आपको एक बैलेंस का। तो हाइड्रोजन छः हो गए, यहाँ पर भी देख लो थ्री और टू जा सिक्स, हाइड्रोजन छः, फिर ये टू नाइट्रोजन से मल्टीप्लाई में, ये टू हाइड्रोजन से भी मल्टीप्लाई में, तो हाइड्रोजन तो छः हो गए, नाइट्रोजन दो हो गए, इधर भी नाइट्रोजन दो है, मतलब दोनों तरफ रहेगा बैलेंस, दोनों तरफ नाइट्रोजन और हाइड्रोजन चाहे कोई सा भी हो वो हमेशा इक्वल रहेगा, बराबर रहेगा। देख लो कार्बन वन है, कार्बन वन है, ऑक्सीजन दो है, ऑक्सीजन दो है, समझ पा रहे हो? तो इस तरीके से ये थोड़ा सा आप ध्यान रखना, इनका भी बैलेंस रिएक्शन जो भी एग्जाम्पल लिखो वो दोनों तरफ बैलेंस होनी चाहिए, ठीक है। तो ये थी आपकी इरिवर्सिबल और रिवर्सिबल, ओके। ऐसे ही ईजी सी है रिएक्शन नंबर नाइन, बहुत आसान है ये, लेकिन एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से पूछी जाती है और हर बार आती है, इस बार भी आई थी, तो बहुत मोस्ट है। न्यूट्रलाइजेशन यानी कि when acid and base react then salt and water are formed.
This reaction is called neutralisation reaction. ठीक है, यानी कि उदासीनीकरण हिंदी में बोलते हैं जब अम्ल व क्षार, एसिड का मतलब अम्ल, बेस का मतलब क्षार, अभिक्रिया करते हैं तो लवण तथा जल बनता है। इस अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। और एक एग्जाम्पल याद कर लो, देखो ये है अम्ल, एसिड है एच सी एल, ठीक है, और ये लवण यानी कि बेस, ठीक है, एच सी एल और एन ए ओ एच मिलके, हालांकि मैं आपको एक लिस्ट लिखा दूंगा जिसमें एसिड और बेस होंगे, अभी लिखवा देता हूँ, वो लिस्ट आप अलग से याद कर सकते हो ताकि वो बहुत काम आती है। एग्जाम में ये भी कभी कभी आ जाता है मैच द फॉलोइंग, एसिड और बेस को आपस में मिलाओ, या फिर एसिड और बेस के एग्जाम्पल आपसे खूब बार पूछ जाते हैं और आगे भी बहुत काम आएंगे, तो मैं एक लिस्ट बना दूंगा अभी। तो एच सी एल एसिड है, ये बेस है, आपस में रिएक्शन करी तो एन ए सी एल आपको पता है नमक होता है, लवण होता है, सॉल्ट होता है, प्लस एच टू ओ पानी, ठीक है, एच टू ओ किसके पानी का फॉर्मूला होता है। तो ये सिंपल जैसी इसने बात कही थी वो के ऊपर एग्जाम्पल में बता दी, ठीक है। तो देखो ये छोटी सी एक टेबल बना लो आप, मैं आपके लिए जो भी इंपॉर्टेंट कुछ होता है वो निकाल के लाता हूँ, ये ज़रूरी है आपको पहचान में आएगा, ठीक है। हालांकि अलग से याद करना है इसको, इस क्वेश्चन का आंसर नहीं है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए एग्जाम में जब भी कोई बात आ जाए दो दो चार चार आप एग्जाम्पल याद कर लो। एसिड, एसिड कौन कौन से होते हैं, अम्ल कौन से होते हैं, H C L hydrochloric acid होता है, H N O three, H B R, H two S O four, ये तो हो गए अपने चार तो एसिड हो गए, और चार ही मैंने आपके बेस सांट लिए, ठीक है ना, क्षार। अब देखो इनको लर्न करने का तरीका है कि लास्ट में जिसके भी ओ एच है ना, लगभग ओ एच वाले जितने भी होते हैं ना, वो सब के सब बेस होते हैं, सब के सब क्या होते हैं, क्षार होते हैं। हमेशा याद रखना जिसके भी लास्ट में ओ एच, जब तक, अ, ओ एच दिखे आपको समझ जाना वो क्या है, वो आपका, अ, बेस है, मतलब कि क्षार है। सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड हो गया ना, अमोनियम हाइड्रोक्साइड हो गया, या आपका जिंक हाइड्रोक्साइड हो गया। बहुत ईजी ईजी से एग्जाम्पल है, तो ये थोड़ा सा आप अच्छे से इनको याद कर लेना, कभी ना कभी ये आपके कहीं ना कहीं काम आते ही रहेंगे, ठीक है। तो ये थी आपकी रिएक्शन नंबर नाइन। हाँ, अब जो मैंने आपके लिए तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट सेलेक्ट करे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए मैंने पहले ही आपके लिए एक टेबल बना दी है जो आपको कोई नहीं बताएगा, वो टेबल मैंने बनाई है आपके लिए, बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है ये। इसमें क्या होगा, अगर ये टेबल नहीं बनाते तो फिर तीनों बातें आपको समझ में नहीं आती। तो पहले इस टेबल को समझो, फिर तीनों बातों को समझो। एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन यहाँ से एक नंबर का आता है। देखो, strong acid प्रबल अम्ल, strong base प्रबल क्षार, weak acid यानी दुर्बल अम्ल और strong acid यानी दुर्बल क्षार कौन कौन से होते हैं। आप ज़्यादा नहीं तो खास खास एग्जाम्पल याद कर लेना। H two S O four strong acid होता है, H B R, H C L और एच एन ओ थ्री, इनमें ये चारों ही वैसे मैंने बहुत ज़्यादा होते हैं वैसे तो, लेकिन आपके लेवल के ही मैंने सेलेक्ट करे हैं बस। इनको आप अच्छे से लर्न कर लो, मैं तो कहता हूँ रट लो बस, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। दूसरी बात, strong base में N A O H, K O H और barium hydrox B A O H का टू यानी कि बेरियम हाइड्रोक्साइड। ऐसे weak acid, एसिटिक एसिड सुना होगा आपने, C H three C O H, ठीक है, H two C O three hydrogen carbonate होता है, सल्फेट, हाइड्रोजन सल्फेट हो गया एच टू एस और एच टू एस। अब यहाँ ध्यान देना, मैंने स्टार क्यों बनाए कि H two S O four ये तो है आपका strong acid यानी कि प्रबल अम्ल, लेकिन H two S O three, ये एस ओ थ्री और एस ओ फोर मैंने आपको फर्स्ट वीडियो बनाया था जो चैप्टर एट के लिए था, बहुत इंपॉर्टेंट है वो, उस प्लेलिस्ट में जाना चैप्टर एट के में सब आपको पता चल जाएगा H two S O four क्या है, H two S O three क्या है। तो इन दोनों में ध्यान रखना, H two S O four तो प्रबल अम्ल है, H two S O three दुर्बल अम्ल है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। फिर दूसरी बात strong acid N H four O H, ammonium hydroxide, zinc hydroxide, aluminium hydroxide, ये सारे क्या होते हैं हाइड्रोक्साइड वाले, ये हमारे strong acid है, प्रबल क्षार है। ये टेबल आपको अच्छे से एकदम परफेक्ट तरीके से लर्न करनी है, रटनी है एक तरीके से, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्या है, अब ये तीन बातें अपन अच्छे से लर्न करते हैं। पहली बात ये कि समान सांद्रता के प्रबल अम्ल एवं प्रबल क्षार, यानी कि strong base और strong ही एसिड, strong base और strong acid, इन दोनों में से कोई एक एग्जांपल आपस में कोई सा भी ले लो, जब आपस में रिएक्शन करते हैं, मतलब जब अभिक्रिया करते हैं, तो विलयन की पीएच सात से ज़्यादा होती है। एक नई चीज़ निकल के आई पीएच। मैं बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपको अलग से पीएच का वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। इसके अंदर मैं आपको पीएच की पूरी पीएचडी करा दूंगा परफेक्ट तरीके से, ए टू जेड पीएच के बारे में पढ़ेंगे। नॉर्मल अभी तो आपको बिल्कुल मामूली सा हिंट दे दूं कि जो पीएच स्केल होती है वो सात के ऊपर न्यूट्रल होती है, सात से कम एसिड और सात से ज़्यादा बेस, यानी कि इधर तो एसिड इधर बेस, एसिड का मतलब अम्ल और बेस का मतलब क्षार। तो अगर पीएच का मान, पीएच की वैल्यू सात से कम है तो वो अम्लीय है, सात से ज़्यादा है तो बेस यानी क्षारीय है, और सात से कम है तो एसिड है, और बिल्कुल सात पर है तो वो न्यूट्रल है, ना तो एसिड है ना बेस है, यानी कि ना तो अम्ल है ना क्षार है, वो उदासीन है। उदासीन का मतलब न्यूट्रल, तो वो सात पे न्यूट्रल होती है। तो इसका मतलब यहाँ पर यहाँ पीएच की वैल्यू सात है। एग्जाम में आ सकता है कि कब या फिर किन विलयन के बीच में या फिर किन किन के बीच में रिएक्शन कराने से पीएच की वैल्यू सात हो जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट है, तीन क्वेश्चन है एक तरीके से, तीन पॉइंट नहीं है, एक तरीके से तीनों तीन तीन क्वेश्चन है। तो आपको ये लिखना है कि जब strong acid, समझ पा रहे हो, प्रबल अम्ल और strong base यानी कि प्रबल क्षार की रिएक्शन करवाते हैं तो पीएच का वैल्यू सात हो जाती है, मतलब बराबर सात पे, मतलब न्यूट्रल, उदासीन, परफेक्ट, ओके। दूसरी बात, जब strong acid यानी कि प्रबल अम्ल की रिएक्शन दुर्बल क्षार यानी कि weak base के साथ करवाई जाती है तो पीएच की वैल्यू लेस देन सेवन यानी कि सात से कम हो जाती है, या तो सात के बराबर या सात से कम, समझ पा रहे हो, वेरी इंपॉर्टेंट। तीसरी बात, जब प्रबल क्षार और दुर्बल अम्ल की रिएक्शन करवाते हैं तो पीएच की वैल्यू सात से ज़्यादा हो जाती है। तो थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, यहाँ पर प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार है यानी कि strong acid और weak base है, यहाँ पर strong base और weak acid है, आगे पीछे इधर उधर कराने से भी बहुत ज़्यादा फर्क पड़ जाता है। तो इन तीनों बातों को अच्छे से लर्न कर लेना, तीनों के तीनों क्वेश्चन है, और इस टेबल को भी साथ में अपने नोट्स में बनाना और इनको अलग से लर्न करना, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये चीज़ थी आपके लिए, ठीक है। हाँ, तो जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं सारे पीछे वाले क्वेश्चन आपको कराऊंगा, तो इसमें सारे पीछे वाले क्वेश्चन जितने जितने अपने अभी तक वीडियो अपलोड किए हैं दो और आज का तीनों। इनसे जितने भी क्वेश्चन बन रहे होते हैं वो साथ के साथ अपन ले रहे हैं। तो ऐसे आपका पीछे वाला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि एक पदार्थ दो छोटे सरल अणुओं में टूटता है तो अभिक्रिया होगी। मतलब substance breaks in two simple small molecules then reaction is called. वो क्या कहलाएगी? चार ऑप्शन आपके पास है, तो बताओ क्या कहलाएगी? अपघटनीय कहलाएगी यानी कि डिसोसिएशन कहलाएगी, या डिस्प्लेसमेंट यानी कि विस्थापन कहलाएगी, या ऑक्सीकरण या ऑक्सीडेशन कहलाएगी, या फिर संयुग्मन यानी कि एडिशन कहलाएगी। दो छोटे सरल अणु में टूटना मतलब किसी एक का दो में टूट जाना, तो वो कहलाएगी डिसोसिएशन यानी कि अपघटनीय अभिक्रिया कहलाएगी। ये आपका वेरी इंपॉर्टेंट, हालांकि मैंने बता रखा है, लेकिन ये चीज़ें जानना जरूरी कि एग्जाम में क्वेश्चन आते किस फॉर्मेट से हैं, क्योंकि जो पीछे क्वेश्चन दे रखे हैं उसमें ऑलमोस्ट आपका चैप्टर कवर हो जाता है। तो पूरे नोट्स बना लोगे अच्छे से मेरे साथ के साथ। देखो मैंने जितनी मेहनत करी है, आपको यूट्यूब पे इतना, आपको इतनी मेहनत करी कोई नहीं बताएगा। पूरा आपके अकॉर्डिंग टू आपके सिलेबस, पीछे वाले क्वेश्चन भी साथ में करवा रहा हूँ, साथ साथ नोट्स बनाओ और लर्न करते जाओ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है वैसे आपका, zinc plus copper sulphate, after reaction zinc sulphate plus copper हुआ क्या? सल्फेट इसके पास में चला गया। अगर पिछला वीडियो देखा था तो मैंने एक ट्रिक बताई थी आपको, यानी कि एक का डिस्प्लेसमेंट हो गया, यानी कि कौन किस प्रकार की रिएक्शन है, फिर विस्थापन अभिक्रिया है। क्या हुआ कि जो एसओ फोर था सल्फेट वो जिंक के पास में आ गया और कॉपर अकेला हो गया। ये अपने एग्जाम्पल में लिया भी था वहां पर। तो ये कौन सी रिएक्शन हो जाएगी? ये हो जाएगी आपकी डिस्प्लेसमेंट बोल दो चाहे रिप्लेसमेंट बोल दो, एक ही बात है, ठीक है ना। हिंदी में बोलते हैं इसको विस्थापन अभिक्रिया, ओके। फिर उत्क्रमणीय अभिक्रिया किसे कहते हैं? अभी आज के वीडियो में लिया था अपन ने, व्हाट आर रिवर्सिबल रिएक्शन, तो जहां पर लिखा था वहां एक क्वेश्चन लिख देना, ठीक है। फिर 18 क्वेश्चन आपका, अम्ल और क्षार की परस्पर अभिक्रिया कौन सी अभिक्रिया कहलाती है? आज लिया था आपने न्यूट्रलाइजेशन आज ही के वीडियो में, यानी कि उदासीनीकरण, बिल्कुल सही है, उसके ऊपर एक क्वेश्चन तो लिख देना। फिर सेकंड है, वेग के आधार पर अभिक्रिया कितने प्रकार की होती है? How many types of reactions are there on the basis of velocity, यानी वेग के आधार पर। तो दो प्रकार की होती है, टू टाइप्स, ठीक है। कौन कौन सी? एक तो फास्ट, फास्ट रिएक्शन, फास्ट का मतलब तीव्र अभिक्रिया, ठीक है। और एक आपने लिखी थी, ये सेकंड वीडियो में मिलेगा आपको, स्लो रिएक्शन, यानी कि मंद अभिक्रिया, ठीक है। जो अपने पार्ट टू किया था, वीडियो का पार्ट टू है ना, सेकंड वीडियो, उसके अंदर इनको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन मैंने आपको कर रखा है। फिर आपका पीछे का बीसवां क्वेश्चन। अच्छा, ये क्वेश्चन कहाँ मिलेंगे आपको? जो राजस्थान बोर्ड की ओरिजिनल बुक है उसके अंदर, ठीक है।
जो प्राइवेट बुक उसकी मेरी कोई गारंटी नहीं। ताप अपघटन अभिक्रिया का उदाहरण दे, यानी कि write the example of thermal dissociation reaction. बिल्कुल मैंने आपको जहाँ पर डिसोसिएशन डिसोसिएशन रिएक्शन करवाई है, यानी कि जहाँ पर अपघटन अभिक्रिया करवाई उसके तीन टाइप बताए, उसके अंदर ताप अपघटन की अभिक्रिया का एग्जाम्पल भी आपको वहाँ पर, यानी एग्जाम्पल का मतलब जो रिएक्शन अपन ली थी वो एग्जाम्पल आप यहाँ पर लिख देना। ये भी वहाँ ऐसा करना जहाँ पर वो लिखी हुई है उसके ऊपर एक क्वेश्चन उतार देना, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर आपका, कोयले का दहन कौन सी अभिक्रिया है, यानी कि राइट वो type of reaction is burning of coal, बड़ा इजी है। तो अब मैंने एग्जांपल लिया था वहाँ पर भी C plus O two after reaction C O two, ये कार्बन है कोल है, ऑक्सीजन के साथ जल रही है सी ओ टू, मतलब समझ पा रहे हो कोयला जलने की रिएक्शन कौन सी एग्जाम है, वेरी इंपॉर्टेंट, ऐसी रिएक्शन आ जाती है, तो कौन सी होगी C plus O two after reaction C O two, ये भी अपन ने वहाँ पर पार्ट टू में ले रखा है, ठीक है। ऐसे ही ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, पच्चीसवां, प्रबल अम्ल व प्रबल क्षार के मध्य, मैंने आज ही बताया था आपको, टेबल बनवाई थी, ठीक है। प्रबल अम्ल व प्रबल क्षार के मध्य अभिक्रिया कराने पर विलयन की पीएच कितनी होगी, यानी कि what will be the pH of solution when strong acid and strong base, starting में लिखा था, तो पीएच कितनी हो जाएगी, पीएच हो जाएगी आपकी सात, ठीक है ना। ये फर्स्ट पॉइंट था आपका, वेरी इंपॉर्टेंट। मैंने कहा भी था ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, देख लो पीछे क्वेश्चन दे भी रखा है आपका, पीछे वाला क्वेश्चन ट्वेंटी फिफ्थ है ये। फिर ट्वेंटी सिक्स छब्बीसवां, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन में अंतर लिखिए, वो difference between physical and chemical change, बिल्कुल कर लिया अपन ने फर्स्ट वीडियो में, पहला ही पहला जो वीडियो था अपना पार्ट वन इसी चैप्टर का, उसके अंदर इसका आंसर आपको बहुत ही अच्छे तरीके से मिल जाएगा। वो आपने नोट्स बना रखे होंगे, उस नोट्स के ऊपर एक क्वेश्चन डाल देना, ठीक है, तो आपको पता चल जाएगा ये आंसर उसका है। फिर है ट्वेंटी सेवन, ये मिलेगा आपको पार्ट टू में, वीडियो जो पार्ट टू अपना प्ले लिस्ट का, संयुग्मन व अपघटनीय अभिक्रियाओं को एक एक उदाहरण के साथ लिखिए। तो वहां पर क्या लिखना है आपको, write one example of combination and decomposition reaction. क्या करना है, पहले तो उसको रिएक्शन को लिखनी है, मतलब उसकी परिभाषा डेफिनेशन लिखनी है, उसके बाद में उनका एक एग्जाम्पल जो अपन लिखा था वो भी एग्जाम्पल भी लिखना है, ठीक है। ये भी आप जहां पर लिख रखा है पार्ट टू में, उसके ऊपर ये क्वेश्चन नंबर लिख देना, ठीक है, दोबारा नहीं लिखना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईसवां भी आपके हो गया, A G N O three plus K C L after reaction A G C L plus K N O three, double displacement, very good. ये पूछ रहा है उपरोक्त अभिक्रिया किस प्रकार की है, नाम लिखें, मतलब ये which type of reaction is this, write the name, यानी कि आपको नाम बताना है किस प्रकार की। तो ये है डबल डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट या फिर डबल रिप्लेसमेंट भी बोल सकते हो, यानी कि द्विविस्थापन अभिक्रिया। ये कैसे हुई बताता हूँ। तो द्विविस्थापन कैसे हुई कि यहाँ पर एच एन ओ थ्री था, यहाँ पर सी एल था, तो इसका H, N O three, H N O three इधर चला गया, ठीक है, सॉरी वो एन ओ थ्री एच का नाम आ गया, इसका एन ओ थ्री नाइट्रेट इस नाइट्रेट के साथ चला गया, ये पोटेशियम नाइट्रेट हो गया। और ये जिसके पास में, ये ए जी के पास, के के पास में सी एल था, वो ए जी के पास आ गया, मतलब दोनों आपस में एक्सचेंज हो गए। दो, दोनों जब होते हैं तो डबल डिस्प्लेसमेंट, जब एक होता है तो डिस-, डिस्प्लेसमेंट या रिप्लेसमेंट, समझ पा रहे हो? बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ईजी भी है समझना, ठीक है। ऐसे ही अपने उन दो वीडियोस के अंदर अपने आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट भी कर लिया, यानी कि explain the types of dissociation reaction, बहुत ही अच्छे से बता रखी है मैंने। डिसोसिएशन रिएक्शन का मतलब अपघटनीय अभिक्रिया कितने प्रकार की होती है वर्णन करो। पहले आपको डिसोसिएशन रिएक्शन लिखनी है, उसके बाद उसके तीन टाइप्स अपन लिए थे, ठीक है, थर्मल वाले वो सारे तीनों के तीनों आपको डेफिनेशन प्लस उनके एग्जाम्पल भी आपको लिखने हैं, क्योंकि इसने कंप्लीट एक्सप्लेन पूछा है, वर्णन पूछा है, ठीक है, वो आपका आंसर हो जाएगा। तो जहां पर भी वो लिख रखी है उसके ऊपर ये वाला क्वेश्चन उतार दो आप, ठीक है, नोट्स अच्छे से बन जाएंगे। ऐसे ही आपका थर्टी फोर है, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। Are these reactions are possible, write answer with reason. अगर रिएक्शन या अभिक्रिया संभव है तो अपने उत्तर का कारण भी दो। तो देखो इसने दो रिएक्शन दे रखी है आपको, copper plus zinc sulphate after reaction copper sulphate plus zinc, समझ पा रहे हो? ये पूछ रहा है कि ये रिएक्शन पॉसिबल है क्या, copper plus zinc sulphate after reaction copper sulphate plus zinc. तो this reaction is not possible because copper is less reactive than zinc. अब आप क्या सोचोगे, आपके पास कंफ्यूजन रहेगा यहाँ पर, आपके पास है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, वहां पर विस्थापन अभिक्रिया आपने एग्जांपल लिया था, वो ध्यान रखना वो, वो है zinc plus C U S O four after reaction zinc, ये वाली उसमें इसमें ये फर्क है कि यहाँ पर सी यू एस ओ फोर है जबकि वहां पर zinc Z N S O four है, जिंक सल्फेट है। तो ये बड़ा कारण है कि copper is less reactive than zinc. Copper, Hindi वाले बच्चे लिख देना ये संभव नहीं है क्योंकि कॉपर कम क्रियाशील है जिंक से, और तो जिंक से कम क्रियाशील होगा ना तो फिर ये इसे, इसके साथ कैसे रिएक्शन कर सकता है, जिंक करेगा। जो ज़्यादा क्रियाशील होता है, जो ज़्यादा रिएक्टिव होता है, वो रिएक्शन उसके साथ में करता है। तो ये एस ओ फोर की रिएक्शन इसके साथ होनी चाहिए थी, समझ पा रहे हो ना, इसलिए इस कंडीशन में ये पॉसिबल नहीं है। अगला F E plus C S O four, ये आयरन होता है, आयरन और copper sulphate after reaction iron sulphate plus copper, ये पॉसिबल है। क्यों पॉसिबल है, ये संभव है क्योंकि iron being more reactive than copper, iron copper से ज़्यादा रिएक्टिव होता है इसीलिए सल्फेट के साथ रिएक्शन कर गया वो, जबकि कॉपर कम होता है तो कम वाले के पास कम वाला नहीं ले पाएगा। जैसा मान लो कि ये ताकतवर है, ये ताकतवर तो सल्फेट को अपने पास खींच लेगा, समझ पा रहे हो, क्योंकि ये मोर रिएक्टिव है, जबकि ये कम रिएक्टिव है फिर भी इसके साथ रिएक्शन करवा रहे हो आप, कैसे हो सकती है, जबकि जिंक तो इससे ज़्यादा है तो वो खींचेगा ना अपनी ओर, समझ पा रहे हो, ये सिंपल सी रिएक्शन है। ओके, फिर है thirty six, how many types of chemical reaction are there. तो रासायनिक अभिक्रिया कितने प्रकार की होती है वर्णन कर बिल्कुल बाकायदा अपने आराम से कर रखा है। या तो सेकंड वीडियो मिल जाएगा पार्ट टू या फिर पार्ट वन में मेरे साथ नोट्स अगर बना रहे हो आपको तो पेज पलट के देख लो ये कहाँ पर है, उसके ऊपर क्वेश्चन लिख लो ये, ठीक है।
ये अभी भी किया था, आज ही किया, इनमें डिफरेंस बताओ उत्क्रमणीय अनुत्क्रमणीय में। ये आपका 41 क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट, हालांकि इसमें तीन या चार पार्ट है, लेकिन अब मैं वही कराऊंगा जो अपने अभी तक पढ़ लिया, जैसे जैसे पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे क्वेश्चन करते जाएंगे। तो ये आपका 41 का फर्स्ट पार्ट है, उत्क्रमणीय या अनुत्क्रमणीय, यानी रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल रिएक्शंस वाला, ठीक है। तो बहुत ही परफेक्ट तरीके से मैं आपको नोट्स बनवा रहा हूँ, बहुत मेहनत कर रहा हूँ, कितना लिखना पड़ता है आपको पता है, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। अच्छे से लर्न करना, मेरे साथ साथ नोट्स बनाते रहना, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना। हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स आएंगे केमिस्ट्री फिजिक्स सारी साइंस के अंदर, ठीक है। जब तक आप बहुत अच्छे से पढ़ो, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। ओके।